अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो गोल्ड फाइनली 2440 के आसपास के हाइज बनाने के बाद 2340 के आसपास बंद हुआ है। ऑलमोस्ट $100 का क्रैश। फ्राइडे ज़बरदस्त गोल्ड के अंदर क्रैश आया। काफ़ी दिनों से गोल्ड प्राइसेस बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे थे। ऑलमोस्ट सारे ही फैक्टर गोल्ड प्राइसेस ने क्रैश में डिस्काउंट कर दिए हैं। ईरान की वॉर का, इसराइल के अटैक का, आने वाले रेट कट्स का। बट फाइनली गोल्ड को रियलाइज़ हुआ कि ये तो <laughs> कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से मैं भाग गया। तो that is why Friday को $100 के आसपास का क्रैश आया गोल्ड प्राइसेस से, अपनी पीक पे, अपनी पीक से $100 का क्रैश आया। फ्राइडे गोल्ड प्राइसेस जब नीचे आ रहे थे तो मैंने अपने पेड सिग्नल सब्सक्राइबर्स को एक सेल सिग्नल दिया था। 2360-50 के आसपास था सेल था हमारा, 2360 का था, 2358-50 का सेल था और 2346 या 2345 पे हमने प्रॉफिट बुक कर लिया। ऑलमोस्ट 1200 से 1300 डॉलर के आसपास का प्रॉफिट था स्टैंडर्ड लॉट के आसपास। अब दिक्कत यह है कि गोल्ड प्राइसेस ने फॉलोअप नहीं लिया वहाँ से। हमारे टारगेट के बाद से गोल्ड प्राइसेस को और नीचे आ जाना चाहिए था। I was expecting कि आज उस दिन मतलब फ्राइडे ही गोल्ड $2300 चला जाए, but gold prices stayed there and did not crash further. कल मार्केट का वीडियो जब मैंने अपने चैनल पे डाल दिया था तो एक कमेंट आया था, बहुत ही इंटरेस्टिंग कमेंट था। मैंने सोचा उसको एक क्लैरिफिकेशन दिया जाए। किसी ने कमेंट किया था कि रशिया की वॉर के टाइम पे तो गोल्ड प्राइसेस इतने ऊपर नहीं गए थे, तो ये इसराइल और ईरान की वॉर के एंटिसिपेशन में गोल्ड प्राइसेस इतना ऊपर क्यों जा रहे हैं। अभी हम चार्ट्स पे चलते हैं और सबसे पहले इस बात का जवाब देते हैं ऐसा क्यों हुआ, और ऐसा हुआ तो फिर क्या नेक्स्ट टाइम भी ऐसा हो सकता है कि वॉर के टाइम पे गोल्ड प्राइसेस ऊपर ना जाए। एक इंटरेस्टिंग थिंग है इसके अंदर, आपने ये तो देख लिया कि गोल्ड प्राइसेस उस टाइम इतने ऊपर नहीं गए, बट एक चीज़ कमेंट जिन्होंने किया है या फिर मुझे भी लगा कि हाँ ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल है, तो एक छोटी सी डिटेल मिसिंग है उस चीज़ में। अभी हम वो चार्ट पे चलेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ऐसा क्यों हुआ। तो चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पेड सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, मेरी वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट मैं टेलीग्राम और Twitter पे देता हूँ, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चार्ट्स पे चलते हैं और ये वाला एक इंटरेस्टिंग सिनेरियो जो मेरे कमेंट सेक्शन में आया था उसको एक्सप्लोर करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। चलिए, तो यह है गोल्ड का चार्ट, मैंने ऑलरेडी जो है लगा के रखा है ये गोल्ड प्राइसेस का, जो आप ये देख सकते हो जनवरी में 1780 तक के लोज बने। जनवरी के लास्ट में ही न्यूज़ आने लगी थी कि हो सकता है कि यूक्रेन पे रशिया हमला कर दे, तो उसके एंटिसिपेशन में आप देख सकते हो 1 फरवरी को गोल्ड $1794 था। 22 फरवरी के आसपास जो है अटैक हुआ, बट न्यूज़ आने लगी थी, यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट ने ऑलरेडी बता दिया था कि रशिया यूक्रेन पे हमला कर सकता है, तो ऑलरेडी एंटिसिपेशन आ चुका था और 1790 के आसपास से गोल्ड ऑलरेडी चल चुका था। पूरे फरवरी आप देख सकते हो ज़बरदस्त गोल्ड चल चुका है। 1790 से फरवरी में चला था और तकरीबन 2070 यानी कि new life time high already gold ने बना दिया था। 20% से भी ज़्यादा ऑलरेडी आप ये देख सकते हो, 20% से भी ज़्यादा का मूव जो है एक महीने के अंदर गोल्ड प्राइसेस में आ गया था। तो एक बात तो ये क्लियर हो गई कि रशिया के वॉर के टाइम भी गोल्ड प्राइसेस ऊपर गए थे और मोर और लेस इतना ही ऊपर गए थे। अभी ज़रूर आपको 30% का जो है हाइक दिखेगा, उसकी भी अभी हम बात करेंगे। तो एक बात तो ये क्लियर हो गई कि रशिया के टाइम पे गोल्ड प्राइसेस ने नया लाइफ टाइम हाई बनाया था। अब ये क्रैश शुरू हुआ, क्रैश आप देख सकते हो 2080 से 1670 के आसपास। <coughs> ये क्रैश क्यों शुरू हुआ? ये क्रैश इसलिए शुरू हुआ कि तकरीबन इसी दिन से, ये लाइफ टाइम हाई के नेक्स्ट डे से या फिर उसके आसपास ही फेडरल रिजर्व ने इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाने शुरू कर दिए थे, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस में वो जो एक ठहराव है, जो एक स्टेबिलिटी है, वो नहीं रही और गोल्ड प्राइसेस लिटरली अच्छे से 30% के आसपास क्रैश हो गए अपने पीक से। That is the reason कि गोल्ड प्राइसेस यहाँ पे टिके नहीं और अपने लाइफ टाइम हाई से तकरीबन 1680 की तरफ गोल्ड प्राइसेस चल दिए। ये थे 2 साल पहले का, जब यूक्रेन और रशिया का वॉर स्टार्ट हुआ था। अब आते हैं आज के सिनेरियो पे, जो आज का सिनेरियो चल रहा है। सबसे पहले हम अक्टूबर में जाएंगे। अक्टूबर में जब 7 अक्टूबर के आसपास अटैक हुआ था इसराइल पे, तो यह है 1832 से लेके 2440 तक 30 से 35% के आसपास का आपको ये हाइक दिखेगा, 30 से 35% के आसपास की राइज दिखेगी गोल्ड प्राइसेस के अंदर। अब एक सवाल ये आता है कि उस टाइम तो सिर्फ 20% बढ़ा था यूक्रेन के टाइम पे, तो अब 30 से 35% क्यों बढ़ा है? दो रीज़न है। एक तो वॉर का आप 20% लगा ही सकते हो कि 20-25% वॉर की वजह से गोल्ड प्राइसेस बढ़ गए हैं। 10 से 15% इसलिए बढ़े हैं और अभी तक क्रैश इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि Federal Reserve again action mode में है। जैसे कि अभी हमने डिस्कशन किया कि 2 साल पहले फेडरल रिजर्व रेट हाइक करने वाला था, अब फेडरल रिजर्व रेट कट करने वाला है, तो that is positive for gold prices. 2 साल पहले that was negative for gold prices, जिसकी वजह से गोल्ड शांत हो गया था और नीचे आ गया था।
अभी जो रेट कट होने वाले हैं that is positive for gold prices, इसलिए डबल डबल गोल्ड प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं। बट फाइनली फ्राइडे को लगा गोल्ड प्राइसेस को कि बहुत जल्दी ऊपर चला गया है बिना करेक्शन के, तो 2430 से, माफ़ कीजिएगा 2440 नहीं, 2430 से तकरीबन 3336, ऑलमोस्ट $100 का क्रैश आया ही गोल्ड प्राइसेस के अंदर। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट मुझे लगा था कमेंट सेक्शन में, इसलिए मैंने इसको आज वीकली एनालिसिस में ले दिया। आपके दिमाग में भी कोई सवाल आया करे या फिर कोई ऐसी अच्छा पॉइंट आया करे तो प्लीज़ कमेंट कर दिया करो, मुझे भी कवर करने में अच्छा रहता है, मुझे भी थोड़ा सा रिवर्स में जाने में अच्छा लगता है, नॉलेज मुझे भी मिलती है आपके कमेंट सेक्शन से। तो please do not hesitate to comment अगर आपके दिमाग में कुछ आ रहा है। और अगर कुछ जैसे ये वाला यूज़फुल कमेंट किसी ने किया था, अगर कुछ रहेगा तो I will surely take that in video, या फिर मैं कमेंट का जवाब भी दे देता हूँ। तो don't forget, अगर आपके दिमाग में कुछ भी आ रहा है तो प्लीज़ अच्छी बातें ज़रूर कमेंट में लिख दिया करें, या फिर अच्छे सवाल पूछेंगे तो that would be really nice, मेरे लिए भी अच्छा रहता है ये वापस से रिवर्स जाने के लिए मार्केट को। और ऑफकोर्स नॉलेज भी मिलती है, जैसे कि इनफैक्ट मुझे खुद नॉलेज मिली कि ऐसा क्यों हुआ। जब मैं कमेंट पढ़ा तो मैं चार्ट पे वापस गया और मैंने देखा ऐसा क्यों हुआ, तो मुझे भी एक नॉलेज मिली कि अच्छा हाँ, उस टाइम रेट बढ़ने वाले थे, अभी रेट कट होने वाले हैं, इसलिए गोल्ड प्राइसेस इस टाइम ज़्यादा ऊपर है। तो चलिए ये बात तो हो गई क्लियर। अभी है 2344 के आसपास गोल्ड प्राइसेस ने क्लोजिंग दे दी है। आगे बढ़ने से पहले अगले हफ्ते के मेजर डेटा कौन कौन से हैं वो एक बार देख लें। सारे जो टाइमिंग मैं आपको बता, ये सारे टाइमिंग आप जो सिस्टम पे देख रहे हो वो इंडियन स्टैंडर्ड टाइमिंग के हिसाब से हैं, लोकल टाइम चल रहा है ये। मंडे को शाम को 6 बजे कोर रिटेल सेल्स के डेटा है और रिटेल सेल्स का डेटा है। ट्यूसडे को इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है चाइना का। क्लेमेंट काउंट चेंज है ब्रिटेन का, that is like unemployment claims. उसके बाद कनाडा के सीपीआई नंबर्स हैं। वैसे कनाडा के नंबर्स को हम इतना वैल्यू देते नहीं हैं, बट 2 महीने पहले ऐसा हुआ था कि कनाडा के नंबर से गोल्ड प्राइसेस में बहुत उछाल आ गया था, तो we will focus on that. कुछ भी सिग्निफिकेंट रहेगा तो मैं टेलीग्राम पे और Twitter पे बता दूंगा, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो कर लीजिए प्लीज़। 6:45 बजे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आएगा यूएस का। उसके बाद 10:30 बजे बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर की स्पीच है, FOMC के मेंबर की स्पीच है, और फिर 10:45 बजे फेडरल रिजर्व चेयरमैन की भी स्पीच है। उसके बाद वेडनेसडे CPI data है, यानी कि inflation data from Britain. Again Bank of England के गवर्नर की स्पीच है रात को।
उसके बाद थर्सडे को अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स हैं यूएस के, एग्जिस्टिंग होम सेल्स डेटा है, that is an important data, तो ध्यान रखिएगा इस पर। कुछ भी रहेगा तो मैं आपको टेलीग्राम Twitter पे बता दूंगा। फ्राइडे को रिटेल सेल्स हैं ब्रिटेन के। That's it for next week data. तो अभी 2344 के आसपास गोल्ड प्राइसेस बंद हुए हैं, तो ऐसा काफ़ी लोगों को लग रहा होगा कि $100 नीचे आ गया है तो अब तो मार्केट वीक जोन में चली गई है। ऐसा नहीं है, गोल्ड अभी भी पॉजिटिव जोन में है और कब तक है? जब तक है जान। 2270 का सपोर्ट है, that is only minor support because minor support ही सबसे पास है। ये टूटेगा तो I will update more. 2270 के नीचे 2250 और 2220 तक जा सकता है। रेजिस्टेंस हो गया है अब 2435 का। ट्रेंड अनफॉर्चुनेटली अभी भी पॉजिटिव है। इंटरडे में ज़रूर कल नेगेटिव जोन में चला गया था, इसलिए हमने सेल सिग्नल लिया था कल अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, बट पोजिशनल अभी भी पॉजिटिव जोन में ही है। आते हैं सिल्वर की तरफ जो क्लोज हुई है 2786। इनफैक्ट इसके अंदर एक ज़बरदस्त क्रैक आया, डबल क्रैक आया इसके अंदर। 2980 से लेके तकरीबन 2780 के आसपास बंद हुई है। एब्सोल्यूट टर्म में ऑलमोस्ट 10% आप बोलो अपने पीक से, 10% नहीं तो कम से कम 7-8% अपने पीक से नीचे आके बंद हुई है और इंटरडे में 2% बंद हुई है। तो एक अच्छा क्रैक सिल्वर के अंदर हमें ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। इससे लग रहा होगा कि वीक जोन में आ गई है, अनफॉर्चुनेटली not. 3-4 दिन से मैं यही कह रहा हूँ <laughs> silver is more bullish than gold, तो ये भी वीक जोन में नहीं आई है। सपोर्ट है $25 का। Yes, can't do anything else because range is too big for now. $25 के आसपास का सपोर्ट है। जब तक ये ब्रीच नहीं होगा तब तक मार्केट वीक जोन में जाने के लिए तैयार नहीं होगी, तो प्लीज़ ख्याल रखिएगा। रेजिस्टेंस है $29, माफ़ कीजिएगा, $29.80 का। रेजिस्टेंस भी बहुत दूर है। ट्रेंड है पॉजिटिव, दोनों का ट्रेंड पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं क्रूड ऑयल की तरफ। 85.40 के आसपास क्लोजिंग दी है। थोड़ा सा थका हुआ लग रहा है, it seems a little bit tired. 87.70 के आसपास दो बार हाई बना चुका है, तो आज इस वीक का रेजिस्टेंस सपोर्ट <coughs> देख लेते हैं। सपोर्ट है $77 का, $77। रेजिस्टेंस है $90 का। ट्रेंड इसका भी पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए टीम का व्हाट्सएप नंबर और मेरी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।